अप्डेट्स कॉंसलिंग ठीचिंग यहां मिलेगा सब। स्टुडेंट्स जिस्ट प्रिज्ट बेल आइकन और सब्सक्राइब महामना एजुकेशन हाब। विद्यार्थी चीवन में क्लास 10 के माक्स का बहुत वड़ा भैत्व है। कक्षा 10 के माक्स उसके साथ चीवन भर रहते हैं। का ध्यान रखना है, स्ट्रिम का चुनाओ करते समय और पढ़ाई करते समय उस पर विशेस चर्चा करने जा रहा है। क्रिप्या करके ध्यान से सुनियेगा। देखिएगा। और देखने सुनने के बाद में महसम लोग दक शेयर पी किजिएगा। जो की पूरिय विश्व के लिए सबसे बड़ी चुनाओती वाला समय है। इसी COVID-19 के प्रकोब के वीक्ष में Central Board of Secondary Education कक्षा 10 का परिणाम घोश्चित करता है। इस साल 18,00,00 से जादा विद्यारती कक्षा 10 की परिक्षा में बैठते हैं जिसमें पासिंग पसंटेज के अगर बात करें तो 91.46 प्रतिशत विद्यारती पास है। अगर लड़के लड़कियों का पसंटेज देखें तो लड़कियों ने एक बार फिर से बाजी मार ली है और 93.31 प्रतिशत लड़कियां कक्षा 10 में पास हैं। वहीं लड़कों का जो पासिंग पसंटेज है उस तरफ 90.14 है। 95% से ज़ादा अंग पाने वाले विद्यारतियों के संख्या काफी ज़ादा है। इस साल 41,804 विद्यारति ऐसे हैं जिनके प्राप्तांक 95% से जादा है। एक लाख 84,000 विद्यारति ऐसे हैं जिनके प्राप्तांक 90% से जादा है। यानि कि अगर इसे रेशियो में कनवर्ट करने की कोशिश करें तो हम ये पाते हैं कि हर एक 10 स्टुडेंट में एक बच्चा जरूर 90% मार्क्स लेकर के आया है। तो ये कही न कही सिक्षा जगत की अच्छे संगेत लेकिन बात तब खराब होती है। चिंता तब होती है जब यही विद्यार थी जिसने कख्षा 10 में बहुत अच्छे प्राप्तांक लिए। बारभी तक जाते जाते उसके प्राप्तांक कम हो जाते हैं। कई सारे केसे ऐसे देखने को आया है कि डबवाय है। कैसे यह हुआ कैसे इसे समझने की जरूरत है और इसी विषय पर चर्चा करने जा रहा हूं क्रिप्या करके अपने पिरेंट्स को भी यह विडियो जरूर शेर कीचे का। सबसे पहले तो कक्षा दसपास करते ही आपके सामने स्ट्रिम की चुनावती होती है कि हुमिनीटीज या आर्ट्स पढ़ें, कॉमर्स पढ़ें या साइंस पढ़ें। तो आपको मैं बता देता हूं कि क्रिप्या करके आपका अंतरमन जो कहें, आपका इंट्रिस्ट जो कहें, आपका कांसलर उस निर्णय तक आपको पहुँचाए। कि आप arts लेना चाहते हैं, humanities लेना चाहते हैं, science लेना चाहते हैं, या commerce लेना चाहते हैं, उसी stream को ही pursue कीचेगा क्रिप्या करके, सबर्दस्ती मत कीचेगा, आपके parents ये दबाओ देने की कोशिश करें कि नहीं, बेटा तुमने engineer बनना है, चले जाओ IIT के तयारी करने के लिए, तो क्रिप्या करके अपने आप से एक बार पूछना, अपनी रहे जरूर लेना, अपने counselor की मदद लेना, और उसके बाद वो चीज़ करने की कोशिश करना, बाकी पढ़ाई करना सबसे ज़्यादा जरूरी है, अगर पढ़ाई करेंगे तो कोई फेल नहीं हो सकता, बिलकु तो चलिए लेकिन फिर भी हम समझाने की कोशिश करते हैं, अगर इसमें से 50 प्रतिशत भी चीज़ों को आप अपने अंदर समावेश करेंगे तो आप जरूर 12 के टॉपर पनेगे सबसे पहले तो ये एज ऐसी होती है, 16 साल की उम्रे क्रॉस करते ही विद्यार्थी को लगता है कि पुरी दुनिया की शक्ती मेरे पास है, पुरी दुनिया जीत सकता हूँ, सही बात है, जीत तो सकते हो, लेकिन उस एनर्जी को एक सही दिशा देने की जरूरत है सबसे पहले Science की Students की बात करता हूँ, तो Science की Students को सबसे ज़्यादा पढ़ने की जरूरत है, Physics, Chemistry, Mathematics, कुछ Biology वाले होगे तो Biology इनका स्लेबस अचानक सा इतना जादा बढ़ जाता है कि कोपप करना थोड़ा सा शुरू में मुश्किल होता है क्योंकि कक्षा 10 तक जितना पूरा स्लेबस था सोशल साइन्स, साइन्स, हिंदी, अंग्रेजी, मैथेमेटिक्स उतने सारे सब्जेक्स को मिला करके एक सब्जेक्स बनता है साइन्स का जैसे कि आपका विजिक्स हो गया, किमिस्ट्री हो गया या मैथेमेटिक्स और बायालोची हो गया तो कृप्या करके ध्यान रखें कि क्लास तो करना ही करना है उसके अलावा कम से कम हर दें तीन घंटे से जाला सेल्फ स्टडी करने है अगर तीन घंटे तक सेल्फ स्टडी करेंगे आप हर दें तो आप कभी फेल नहीं हो सकते आपके प्रातान कभी भी खराब नहीं हो सकते इस चीज को लिख लिजिए ये ठान लीजिए ये प्रुब्ड है, प्रुबन स्टेट्मेंट है ऐसे नहीं है, एकदम बिल्कुल प्रुबन है 100% इसके अलावा आपने करना क्या है एक भी टॉपिक एक भी दिन छोड़ने की कोशिश मत करना, ऐसा हुआ कि आज पढ़ाया गया कोई भी टॉपिक उसे जरूर घर पर जा करके आज पढ़ देना, अगर इतना ही सिरफ फॉलो करोगे हर देन तो आप 80% बहुत इसली लेके आ सकते हो, क्लास 12 बोर्ड में कोई समस्या में है बाकी कॉमर्स और आर्स इमनेटीज के लिए भी यही है लेकिन उनका स्लेबस थोड़ा कम होता है और उन्हें सिरफ फैक्ट्स पढ़ने होते है कॉमर्स वालों के लिए फिर भी थोड़ा सा है अकाउंट से सब्जेक्ट से एकुस मैथेमेटिक्स भी है तो उसमें भी दिमाग लगाना काफी जरूरी होता है उसको भी प्रैक्टिस के जरूरत होती है लेकिन कोई विद्धार्थी साइंस का है और हिवनेटीस या कॉमर्स वाले को देखके ये मत सोचना कि मुझे समस्या हो रही है वो मस्ती कर रहा है मैं नहीं पढ़ रहा हूँ जब मैं भी मस्ती करूँ तो कृप्या करके इस चीज को इस बहम को अपने ध्यान से निकाल देना आपको पढ़ने की जरूरत है हर दिन बाकी जो भी चीजे होती है उसको नोट्स बना बना के पढ़िए यूटूब की मद्द लेजी आजकल तो सारे स्कूल बंद है ओनलाइन क्लासेज ही चल रही है लेकिन ओनलाइन क्लासेज होने के बाद में टेक्स्ट बुक की आतक जरूर डाले सभी विद्धार्थियों के चाहे हो साइंस के हो, आर्ट्स के हो, हेमेनिटिस के हो या फिर कॉमर्स के हो क्रिप्या करके टेस्ट बुक पढ़ने की आतक जरूर डालिए, वो सबसे ज़्यादा जरूरी है और सबसे महत्वपून बाद थोड़ा सा मोबाइल फोन का यूज़ पे कंट्रोल करिए, थोड़ा सा कंट्रोल कीज़े ज़्यादा सोशल वेब साइट्स को, सोशल नेटवरकिंग साइट्स को यूज़ करना जरूरी नहीं है फेस्बूप, वेट्सैप, इंस्टाग्राम ट्विटर नहीं भी करेंगे तो कुछ आपका चला नहीं जाएगा, दो साल अच्छे से पढ़लो तब तब थोड़ी सी मेचुरिटी आ जाएगी तब आप कॉलेज के दिनों में अच्छे से इस चीज़ को कोपक कर सकते हो, हैंडल कर सकते हो अपना जो अंदर का एनरजी है उसे थोड़ा शांत करने की कोशिश करें उसे दूसरे दिशा में लगाईए पढ़ाई में लगाईए कहन अध्यन कीजिए और फिर दो साल बाद जब परिडाम आएगा 95 प्लस का तो फिर आपको इतनी खुशी होगी कि मेरे इन शब्दों को याद करेंगे और सोचेंगे कि वाकई कुछ अच्छा कह गया था जो आपके चीवन में सही साबित हो गया तो जितने भी विद्यार्थी गण हैं 11-12 में भी जाने वाले हैं कृप्या करके रेगुलर रहिएगा अपने क्लासेस को ले करके अपने सेल्फ स्टडी को ले करके and the most important thing is सेल्फ स्टडी हमारे अंग्रिजी के टीचर परमिश्वरम सोनु सर कहा करते थे कि सेल्फ रीडिग इस as important as anything else और मैं उसे आज भी फॉलो करता हूँ आपको पताने की कोशिश करता हूँ कृप्या करके इस वीडियो को माक्सम लोगों तक शेर करने की कोशिश कीजिएगा अगर पसंद आगया तो लाइक भी कर दीगा अगर इस चनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर ले यंग लड़ीज और जिंटल मैं थैंक वर वाची अगर बस्ट पर रफटर चाग बटल्स दो आग अगर श्क्राइब